हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए क्लास में। आज हम आपके लेके आए हैं 11th class का The Ailing Planet. ठीक, आपको पता होना चाहिए एलिंग का मतलब होता है बीमार। क्या होता है दोस्तों? एलिंग माने बीमार और सर प्लेनेट माने ग्रह। ये अगर हम सही से समझें तो यहाँ पे जो लेखक है वो जो अपना पृथ्वी है उसके बारे में बताना चाह रहा है और बता रहा है कि किस तरीके से जो पृथ्वी है वो एक बीमार ग्रह है। ठीक है, अब ये बीमार ग्रह क्यों कह रहा है, यहाँ पे लिख दिया है sir the green movement role. Green मतलब क्या होता है? हरा भरा, मूवमेंट माने आंदोलन। तो किस तरीके से जो पेड़ पौधे हैं उनके बारे में बताने की कोशिश कर रहा है, किस तरीके से ये ग्रह बीमार है। यहाँ पर लोग एक दूसरे की नहीं सुनते हैं, संविधान की नहीं सुनते हैं, सरकार कहती है कि नहीं ऐसा। जैसे अभी अगर हम एक सामाजिक मुद्दे की बात करें तो योगी जी ने कहा था, यहाँ पर हम किसी कुछ अदरवाइज मत लीजिएगा, केवल एक एग्जाम्पल दे रहे हैं कि योगी जी ने कहा था कि भैया जो गाय वगैरह है उन्हें प्रॉपर तरीके से उनकी व्यवस्था की जाएगी। लेकिन अगर आप सड़कों पे देखें तो ऐसा लगता है सर गोकुल बन गया है, चारों तरफ दस दस बीस बीस गाय, किसानों की भी बेचारों की बहुत सारी खेती बर्बाद हो जाती है, बहुत सारे लोगों को दिक्कतें हैं, जमीनी लेवल पे काम नहीं होता है। ठीक है, तो एक बीमार ग्रह बताया है इस क्वेश्चन में, इस चैप्टर में। आइए देखते हैं, नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए। भैया क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है काफी सारा, जरा देखिए। Laws are never respected, laws मतलब होता है नियम, नेवर रिस्पेक्टेड यानी कभी भी उनका सम्मान नहीं किया जाता, नॉर इन्फोर्स्ड और ना ही उन्हें लागू किया जाता है, इन इंडिया यानी भारत में। डिस्कस this statement यानी जितने भी नियम है वो ना तो यहाँ उनका सम्मान होता है, आपने देखा होगा <clears throat> जहां पे लिखा होता है यहाँ साइकिल खड़ी करना मना है, वहाँ दो जरूर खड़ी होती हैं, यहाँ पोस्टर लगाना मना है, वहाँ दो जरूर पोस्टर लगे होते हैं, यहाँ पे पेशाब करना मना है, वहाँ जरूर आदमी दो चार खड़े होकर देखते हैं, बोले देखें होएगा क्या, हमसे बड़ा कौन, हर आदमी नेता है। ठीक है, तो यही बताने की कोशिश की गई। इंट्रोडक्शन लिखेंगे sir, the present question has been taken यानी वर्तमान प्रश्न लिया गया है फ्रॉम एन इंपॉर्टेंट लेसन, एक महत्वपूर्ण पाठ के द्वारा, जिसका नाम क्या है, The Ailing Planet यानी बीमार ग्रह, The Green Movement's Role. ठीक है, पूरा चैप्टर का नाम है, रिटन बाय नानी पालकी वाला, इनका नाम है, क्या नाम है, नानी पालकी वाला। ठीक है, डिस्कशन अबाउट स्टेटमेंट, भैया जैसा आपका क्वेश्चन हो वैसी हेडिंग बना लो अपने हिसाब से। तो हमने लिख दिया भाई डिस्कशन अबाउट स्टेटमेंट। ये जो उन्होंने स्टेटमेंट कहा है laws are never respected nor enforced, इसके बारे में आप क्या बताएंगे, तो जरा देखिए। आर्टिकल 48 ए, हमारी जो आर्टिकल यानी धारा 48 ए है, ठीक है, ऑफ the constitution यानी संविधान की जो आर्टिकल 48 है वो क्या कहता है, ऑफ इंडिया प्रोवाइड्स यानी कहता है the state यानी जो राज्य है, शेल ट्राई टू प्रोटेक्ट यानी कोशिश करेंगे राज्य, एंड इंप्रूव, प्रोटेक्ट मतलब सुरक्षा करने की, इंप्रूव माने सुधारने की, the environment का मतलब वातावरण को, पर्यावरण को, एंड टू सेफ गार्ड मतलब रक्षा करने की, the forest यानी जंगलों की, एंड वाइल्ड लाइफ यानी जंगली जो जीवन है, ऑफ the country. ठीक है, यानी हमारा आर्टिकल 48 क्या कहता है कि जितने भी हमारे राज्य हैं, जैसे हमारा राज्य, हम लोग कहाँ रहते हैं, उत्तर प्रदेश में, वो सारे के सारे ट्राई करेंगे, सारे के सारे कोशिश करेंगे हमारे वातावरण को सुधारने की, ठीक है, कोशिश करेंगे हमारे जंगलों की लाइफ को अच्छा करने की, ठीक है जी। The problem of environment has not been tackled. Tackle मतलब होता है पकड़ना किसी चीज को, यानी जो प्रॉब्लम है, समस्या है एनवायरनमेंट की, उसे सही से टैकल नहीं किया जा रहा, सही से नहीं पकड़ा जा रहा है प्रॉपरली, मतलब सही ढंग से। द बिग सिटीज, जो बड़े बड़े शहर हैं, लाइक मुंबई, जैसे मुंबई है, आर सफरिंग यानी गुजर रहा है, भुगत रहा है वो। अब यहाँ पे लिखा हुआ एक्टिवले, एक्टिवले का मतलब होता है तीव्रता से, तेजी से, ठीक है, from the problem of environment. अगर आप मुंबई वगैरह में चले जाएं सर, देखिए इतना प्रदूषण है, हम आपको बताएं, अभी हम तो फिलहाल हम लोग प्रॉपर शाहजहाँपुर के रहने वाले हैं, जो लोग बाहर से देख रहे हैं, हम केवल ज़िंदगी में बहुत कम बार बाहर गए हैं, दो तीन बार दिल्ली गए, ठीक है। तो जब दिल्ली गए, एक दिन जब हम पहली बार गए, दोबारा में तो थोड़ा सा एक्सपीरियंस हो गया था कि हाँ ऐसा होगा, ठीक, बॉडी भी सोच लेती है, एक्चुअल में माइंड भी सोच लेता है हाँ ऐसा कुछ होगा। लेकिन जब हम पहली बार गए, इतनी गर्मी, इतना इंडस्ट्रियल एरिया, रहना मुश्किल हो गया वहाँ दिन भर, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा प्रदूषण है। तो वही वो बता रहे कि जो बिग सिटीज़ हैं, मुंबई टाइप, बहुत बुरी तरीके से, बहुत तीव्रता से वातावरण की समस्या से भुगत रहे हैं, ठीक है। India is losing its forests at the rate of 3.7 million acres a year. एक साल में इंडिया जो है लूज कर रहा है, यानी खो रहा है अपने जंगलों को, किस रेट से? 3.7 मिलियन एकर्स। मिलियन का मतलब 10 लाख होता है दोस्तों, ठीक है, तो 3.7 यानी लगभग 37 लाख एकड़ हर साल जंगल खत्म हो जाते हैं इंडिया में, ठीक है। वाइल्ड लाइफ यानी जंगली जीवन in India is not safe, बिल्कुल भी सेफ नहीं है। कोई भी शिकारी जिनके पास लाइसेंस है नहीं है, कुछ भी पता है नहीं है, गए कहीं भी शिकार कर रहे हैं, और एक्चुअल में शिकार तो अलग की बात हो गई है। जब भैया देखिए काट काट के काट काट के काट काट के जंगल सब प्लाटिंग करते चले जा रहे हैं, बस्ती बसाते चले जा रहे हैं, तो जंगली लाइफ कैसे सेफ होगी? शेर हैं, चीते हैं, सब बेचारे कहाँ जाएंगे? तो बिल्कुल भी सेफ नहीं है। द राइटर गिव्स एग्जाम्पल, वो कई सारे एग्जाम्पल देता है। द कॉन्स्टिट्यूशन यानी संविधान के, सेज that casteism का मतलब क्या होता है? कास्टिज्म का मतलब होता है जाति प्रथा। अभी भी आप देखिए बहुत सारी जाति प्रथा है। हम कौन हैं? हम पंडित हैं। तुम कौन हो? ये बनिए हैं। तुम कौन हो भैया? अपना अपना गाते घूम रहे हैं। जाति प्रथा। हम कौन है? हिंदू हैं। ये कौन है? मुस्लिम है। ये कौन है? ईसाई हैं, ठीक है। इस तरीके से धर्म के ऊपर, जाति के ऊपर बांटा जा रहा है लोगों को, ठीक है। तो कास्टिज्म, अनटचेबिलिटी, अनटचेबिलिटी मतलब छुआछूत, ठीक है, छुआछूत। वैसे मान लिया हम बहुत ऐसी आप वर्ड नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन आपको पता होगा जो गिरी हुई जाति होती है उन्हें आदमी छूना भी पसंद नहीं करता, उनके घर भी जाना नहीं पसंद करता, उनके हाथ का पानी पीना नहीं पसंद करता। आज भी है ही एक्चुअल में, हमारे टाइप लोग नहीं मानते लेकिन लोग मानते हैं, ठीक है। अगर वो कहते थे भैया आइए घर पे आइए, घर गए, बोले पानी पीना है, भाई पानी नहीं पी, मेरा व्रत है, मतलब फ्री फंड में अपना व्रत रख लिया, फ्री फंड नहीं भी व्रत है तब भी व्रत है। एंड बॉन्डेड लेबर, बंधुआ मजदूरी, जबरदस्ती लोगों को नौकर बना लिया, बंधुआ मजदूरी करवा रहा है उनसे।
शैल बी एबोलाइज्ड, यानी संविधान कहता है एबोलाइज्ड का मतलब इन्हें हटाया जाएगा। बट they flourish, flourish का मतलब फल फूल रहे हैं, शेमलेसली, शेमलेसली का मतलब शर्मदार बात है ये, शर्मनाक तरीके से ये फल फूल रहे हैं, even after half a century. हालांकि देश आज़ाद हुए कितने, पचास साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं, फिर भी सत्तर साल से अब तो ऊपर हो गए, लेकिन फिर भी क्या हालत है आप देख सकते हैं कि बहुत ही बेशर्मी से ये सब कुछ हो रहा है। जाति प्रथा भी चल रही है, छुआछूत भी है, बंधुआ मजदूरी भी है, लोगों को नौकर बना के रखा जा रहा है, इस तरीके की बहुत सारी बातें, ठीक है। तो it shows, ये दर्शाता है that the laws are never respected, कि कभी भी लॉज का सम्मान नहीं किया जाता है, नॉर इन्फोर्स्ड इन इंडिया, और ना भी ना ही कभी उन्हें लागू किया जाता है। सरकार ऊपर से आगे कह देती है कि सर ये होगा वो होगा, लेकिन एक्चुअल में कुछ भी नहीं होता। तो इस चैप्टर के एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है The Ailing Planet, हमने यूट्यूब पे काफ़ी देखा, बहुत कम वीडियोस थी इसके ऊपर और बच्चे बहुत सारा बार बार कह रहे थे, ठीक है। अगर आप डिटेल जानकारी चाहते हैं, यहाँ पे पहले तो यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री कंटेंट है, ठीक है, आराम से आप पढ़ते रहिए। लेकिन अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो जिस नाम से हमारा चैनल है उसी नाम से हमारी गूगल प्ले स्टोर पर एप्लीकेशन है, ठीक है। आप वहाँ पर जाइए, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और 11th क्लास की इंग्लिश, 11th क्लास की बायोलॉजी, ट्वेल्थ की इंग्लिश, ट्वेल्थ की बायोलॉजी, ये सारे कोर्सेज केवल एक एक रुपए में वहाँ पे प्रोवाइड कराया जा रहा है। जाइए, डाउनलोड कीजिए, जाके पढ़ना शुरू कीजिए। बात समझ में आ गई है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं आपसे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।